बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले लेक्चर में risk structure of interest rate discuss किया और उसका मीनिंग ये है कि सेम मैच्योरिटी के भी बॉन्ड्स होंगे, still they can pay different interest rate, और उसकी वजह यह है कि उनके रिस्क में फ़र्क हो सकता है। तो अब हम बात करते हैं अदर determinants की रिस्क के साथ। उनमें अदर डिटर्मिनेंट में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर Liquidity है। डिफरेंट बॉन्ड्स होंगे, अगर उन बॉन्ड्स का मैच्योरिटी टाइम एक जैसा है, जो हम बेसिक अजम्पशन लेके चल रहे हैं, क्योंकि मैच्योरिटी टाइम डिफरेंट हो जाए तो फिर तो बॉन्ड्स के ऊपर Interest Rate डिफरेंट हो ही जाता है। हम अस्यूम कर रहे हैं कि अगर उनका मैच्योरिटी टाइम सेम भी हो, एक ही वक्त में इशू हुए हैं, एक ही वक्त में मैच्योर हो जाएंगे, और साथ ही साथ अब हम अस्यूम कर लेते हैं कि उनका सपोज रिस्क स्ट्रक्चर भी एक जैसा है, लेकिन फर्क क्या है, उनकी Liquidity में फर्क हो गया। जब उनकी Liquidity में फर्क हो गया है तो जो एसेट ज्यादा लिक्विड होगा, ज्यादा लिक्विड से मुराद यह है कि जब बेचना चाहें बिक जाएगा आसानी से और गिवन मार्केट प्राइस पे। अगर कोई एसेट आपका जल्दी नहीं बिकता या जल्दी बिकता है तो फिर गिवन या मार्केट प्राइस पे नहीं बिकता, कम प्राइस पे बेचना पड़ता है, दोनों सूरतों में हम कहेंगे ये एसेट इलिक्विड है। तो लिक्विड एसेट का मतलब यह है कि फौरी बिक जाए और जो भी उस वक्त मार्केट में प्रीवेलिंग प्राइस हो उसके ऊपर बिके, जल्दी बेचने के लिए प्राइस ना कम करनी पड़े, तो हम कहते हैं ये लिक्विड एसेट। तो अगर एक बॉन्ड की Liquidity बढ़ जाती है तो बड़ी सिंपल सी बात है कि जिस बॉन्ड की Liquidity ज़्यादा हो तो वो चूंकि जब भी मुश्किल वक्त आए जिसके लिए आपने मे बी सेविंग रखी हुई हो, तो जब आप चाहें आप उसको चूंकि बेच सकते हैं, तो ये उसका एक पॉजिटिव फीचर है, पॉजिटिव पहलू है। तो नतीजा ये होगा कि ऐसे बॉन्ड जिसकी Liquidity ज़्यादा हो जाए, अगर उसका रिस्क दूसरे बॉन्ड के बराबर भी है, अगर उसकी मैच्योरिटी टाइम जो है वो दूसरे बॉन्ड के बराबर भी है, तो इस Liquidity ज़्यादा होने की वजह से इसकी प्राइस बढ़ जाएगी। और प्राइस इसका मतलब है कि इसकी और इसके ऊपर Interest Rate डिफरेंट होगा, क्योंकि प्राइस बढ़ जाएगी तो इसके ऊपर Interest Rate कम होगा। यानी कि आप यूं कह सकते हैं कि ज़्यादा लिक्विड बॉन्ड जो होता है वो कम इंटरेस्ट भी पे करे तो लोग उसको होल्ड करने के लिए विलिंग हो जाते हैं। इसका मतलब यहां से ये समझ आया हमें कि जब सेम टाइम पीरियड की मैच्योरिटी हो दो बॉन्ड्स की, जबकि उनका Interest Rate डिफरेंट हो, तो हकीकत में वो Interest Rate या तो रिस्क की वजह से डिफरेंट होगा या Liquidity की वजह से डिफरेंट होगा, या दोनों का थोड़ा थोड़ा इफेक्ट हो सकता है। तो इसका मतलब है सेम मैच्योरिटी के बॉन्ड्स के ऊपर जो Interest Rate का डिफरेंस है वो difference actually risk and liquidity premium है।
लेकिन हम लिटरेचर में, फाइनेंस के लिटरेचर में उसे कहते रिस्क स्ट्रक्चर ही हैं। मशहूर यही है कि हम रिस्क स्ट्रक्चर कह देते हैं। हकीकत में वो सिर्फ रिस्क की वजह से नहीं इंटरेस्ट रेट्स डिफरेंट हो रहे होते दो बॉन्ड्स के, बल्कि रिस्क के साथ साथ Liquidity की वजह से भी उनके जो रेट्स हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं। इसीलिए इसकी जो डायग्राम है वो ऑलमोस्ट वही है जो हमने रिस्क के केस में बनाई कि इनिशियली जो दो किस्म के हमारे पास बॉन्ड्स हैं, एक ट्रेजरी बॉन्ड्स हम ले रहे हैं, तो ट्रेजरी बॉन्ड्स चूँकि गवर्नमेंट के बॉन्ड्स हैं, उनके रिस्क कम है, उनकी मार्केट बड़ी होती है, उसका बहुत ज़्यादा लोग ट्रांजैक्शंस में इन्वॉल्व होते हैं उससे रिलेटेड, इसलिए उसकी Liquidity ज़्यादा होती है। प्राइवेट सेक्टर के बॉन्ड रिस्की तो चले होते ही हैं, साथ एडिशनली ये होता है कि प्राइवेट सेक्टर में किसी एक फर्म का बॉन्ड है तो पूरे मुल्क के सारे इन्वेस्टर में भी उसमें इन्वेस्ट ही ना कर रहे हों, तो उसकी ट्रांजैक्शंस कम होती हैं, उसकी Liquidity कम होती है। तो हम अस्यूम कर रहे हैं कि इनिशियली Liquidity जो है वो हमारे कॉर्पोरेट बॉन्ड की और ट्रेजरी बॉन्ड की सेम है, सप्लाई सेम है, डिमांड सेम है, इसलिए उनकी प्राइस सेम है। जबकि हम ये फिर ये कहते हैं कि जो हमारी ट्रेजरी बॉन्ड है उसकी Liquidity जो है वो इंक्रीज हो गई, या आप रिलेटिव सेंस में कहें कि कॉर्पोरेट बॉन्ड कोई भी था उसकी रिलेटिव Liquidity डिक्रीज हो गई, तो जो कॉर्पोरेट बॉन्ड है उसका डिमांड लेफ्ट साइड, डिमांड का लेफ्ट साइड पे शिफ्ट होगा और जो ट्रेजरी बॉन्ड है उसका राइट साइड पे शिफ्ट होगा। नतीजा क्या बनेगा कि जो ट्रेजरी बॉन्ड की प्राइस है उसमें और कॉर्पोरेट सेक्टर के बॉन्ड की प्राइस में डिफरेंस आ जाएगा। ट्रेजरी बॉन्ड की प्राइस ज़्यादा है तो इसका मतलब उसका Interest Rate लो है क्योंकि वो लिक्विड है, जबकि कॉर्पोरेट बॉन्ड जो है उसकी प्राइस लो है, इसका मतलब उसका Interest Rate हाई है क्योंकि वो इलिक्विड है। तो इनके दरमियान जो डिफरेंस है वो बनेगा Liquidity प्रीमियम। एक और फैक्टर, जैसे Liquidity Other Determinants में आता है रिस्क के अलावा, बिल्कुल इसी तरीके से एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है इनकम टैक्स ऑन बॉन्ड। अगर आपके दो बॉन्ड्स हैं, उनका टाइम टू मैच्योरिटी सेम है, दोनों आज इशू हुए हैं, दोनों पांच साल बाद मैच्योर हो जाएंगे। सपोज दोनों का रिस्क भी सेम है ऑलमोस्ट, और ये भी अस्यूम कर लें कि दोनों की Liquidity भी एक जैसी है, लेकिन किसी भी वजह से अगर गवर्नमेंट जो है वो एक पे इनकम टैक्स रेट जो है वो टेन परसेंट उससे चार्ज करे टैक्स और दूसरे पे फाइव परसेंट से करे, यानी कि इनकम टैक्स चेंज हो जाए, तो हमने पीछे एक लेक्चर में पढ़ा था कि जो एक्चुअल रेलेवेंट Interest Rate होता है वो आफ्टर टैक्स होता है। तो इसका मतलब है बाकी सारे फीचर्स भी बॉन्ड्स की इक्वल हो जाएं, जिस पे इनकम टैक्स रेट कम होगा उसकी चूंकि डिमांड ज्यादा होगी, उसकी प्राइस हाई होगी, तो लोग उसको कम Interest Rate पे भी उसमें इन्वेस्ट करने को विलिंग हो जाएंगे।
इसका मतलब यह है कि इनकम टैक्स भी एक ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से बॉन्ड्स की प्राइसेस और उनके ऊपर Interest Rate डिफरेंट हो सकते हैं। इसमें भी अगेन वही डायग्राम आपके लिए हेल्पफुल होगी कि अगर डिफरेंट इनकम टैक्स रेट के साथ अगर डिफरेंट बॉन्ड्स हों तो एक की प्राइस हाई होगी, दूसरे की लो होगी। जिसकी प्राइस हाई होगी उसका Interest Rate लो होगा और दूसरे का जो है वो Interest Rate हाई होगा। तो इन दोनों के दरमियान जो गैप है वो क्या कहलाएगा? प्रीमियम। लेकिन ये प्रीमियम किस वजह से है? इनकम टैक्स की वजह से। इसका मतलब यह है कि मैच्योरिटी को जरा थोड़ी देर के लिए साइड पे रखें, टाइम टू मैच्योरिटी, वो दो बॉन्ड्स की सेम भी हो तो फिर भी उनकी इंटरेस्ट रेट्स या प्राइसेस डिफरेंट हो सकते हैं। किस वजह से? या रिस्क स्ट्रक्चर की वजह से, या Liquidity की वजह से, या इनकम टैक्स की वजह से। जबकि इन तीनों की वजह से जो डिफरेंस आता है उसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं सिर्फ रिस्क स्ट्रक्चर है। Thank you.